Hello everyone, welcome back to home tutor. आज के वीडियो में हम करने वाले हैं कक्षा सात के Sanskrit विषय के बारहवें पाठ का अध्ययन। पाठ का नाम है vidyadhanam, अर्थात विद्या का धन। तो इस पाठ में हमें मनुष्य के जीवन में विद्या क्या स्थान रखती है, क्या महत्व रखती है, इस बारे में आपको इस पाठ में जानकारी दी गई है। तो चलिए इस पाठ का अध्ययन करते हैं, इसके अर्थ को समझते हैं। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें। न चौरहार्यम न च राजहार्यम न भ्रातृभाज्यम न च भारकारी व्यय कृते वर्धतेव नित्यम vidyadhanam सर्वधन प्रधानम। न अर्थात नहीं, चौर यानी कि चोर, हार्यम का अर्थ होता है चुराने योग्य, अर्थात चोर के द्वारा चुराने योग्य। न अर्थात नहीं, च का अर्थ होता है और, राजहार्यम अर्थात राजा के द्वारा छीनने योग्य। न अर्थात नहीं, भ्रातृभाज्यम यानी कि भाइयों के द्वारा बांटने योग्य। न च भारकारी, भारकारी का अर्थ होता है भार को बढ़ाने वाली या बोझ को बढ़ाने वाली। व्यय कृते यानी कि व्यय करने पर, वर्धत अर्थात बढ़ता है, एव अर्थात ही, नित्यम अर्थात हमेशा, vidyadhanam विद्या का धन, सर्वप्रधानम यानी कि सर्वोत्तम या सर्वप्रमुख है। न चोरों के द्वारा चुराने योग्य है और न राजा के द्वारा छीनने योग्य है, न भाइयों के द्वारा बांटने योग्य है और न बोझ बढ़ाने वाला है। हमेशा खर्च करने पर बढ़ता ही है। विद्या का धन सभी धनों में सर्वोत्तम है। अर्थात अगर आपके पास विद्या का धन है यानी कि आपको ज्ञान है, नॉलेज है, तो उसे आपसे कोई छीन नहीं सकता, कोई चोर चुरा नहीं सकता, कोई राजा उसे नहीं छीन सकता, भाई बंधु उसे बांट नहीं सकते और ना ही विद्या का धन आपके ऊपर भार बढ़ाता है। आप अपनी विद्या को जितना खर्च करते हो यानी कि बांटते हो, लोगों के साथ में शेयर करते हो, तो आपकी विद्या उतना ही बढ़ती है, आपकी नॉलेज उतना ही बढ़ती है। इसलिए विद्या का जो धन है सर्वप्रधान है, सबसे प्रमुख है या सर्वोत्तम है। विद्या नाम नरस्य रूपम अधिकम प्रच्छन्न गुप्तम धनम विद्या भोग करी यशः सुख करी विद्या गुरुणाम गुरुः विद्या बंधुजनो विदेश गमने विद्या परा देवता।
विद्या राजासु पूज्यते न हि धनम विद्या विहीनः पशुः। विद्या नाम नरस्य अर्थात विद्या मनुष्य का। रूपम अधिकम अच्छा स्वरूप, प्रच्छन्न गुप्तम धनम अर्थात छुपा हुआ धन, गुप्त धन या गोपनीय धन है। विद्या भोगकरी, भोगकरी का अर्थ होता है भोग के साधन उपलब्ध कराने वाली। यशः अर्थात कीर्ति, सुख करी सुख को प्रदान करने वाली। विद्या गुरुणाम गुरुः, विद्या गुरुओं की गुरु है। विद्या बंधुजनों, बंधुजनों अर्थात भाई या मित्र। विदेश गमने, विदेश जाने पर। विद्या परा देवता, परा का अर्थ होता है सबसे बड़ी देवता है। राजासु यानी कि राजाओं में, पूज्यते यानी कि पूजी जाती है। न अर्थात नहीं, धनम यानी कि धन। विद्या विहीनः पशुः अर्थात विद्या के बिना पशु के समान है। विद्या मनुष्य का अच्छा स्वरूप है और गोपनीय धन है अर्थात छुपा हुआ धन है। विद्या भोग के साधन उपलब्ध कराने वाली है, कीर्ति और सुख देने वाली है। विद्या गुरुओं की भी गुरु है। विदेश जाने पर विद्या बंधु बांधवों के समान अर्थात मित्र और भाइयों के समान होती है। विद्या सबसे बड़ी देवता है। विद्या राजाओं में पूजी जाती है, ना कि धन। विद्या के बिना मनुष्य पशु के समान है। केयूराः न विभूषयन्ति पुरुषम हारा न चंद्रोज्ज्वला, न स्नानम न विलेपनम न कुसुमम न अलंकृता मूर्धजाः। वाणेक्या समलंकरोति पुरुषम या संस्कृता धार्यते। क्षीयन्ते अखिल भूषणानि सततम वाक्भूषणम भूषणम। केयूराह अर्थात बाजूबंद जो कि बाहों में पहना जाता है, एक प्रकार का आभूषण होता है। न विभूषयंती अर्थात शोभित नहीं होती है या शोभा नहीं देती है। पुरुषम अर्थात पुरुष को या मनुष्य को, हारा अर्थात गले में पहने जाने वाला हार, चंद्रोज्ज्वला अर्थात चंद्रमा के समान उज्ज्वल या चमकदार, न स्नानम यानी कि स्नान नहीं, न विलेपनम, विलेपन का अर्थ होता है शरीर पर लेप करने योग्य सुगंधित द्रव्य जैसे कि केसर, चंदन इत्यादि। न कुसुमम, कुसुमम का अर्थ होता है पुष्प या फूल। न अलंकृता अर्थात अलंकृत नहीं करते या नहीं सजाते। मूर्धजाह का अर्थ होता है बालों को या चोटी को।
वाणेक्या अर्थात एकमात्र वाणी ही। समलंकरोति अर्थात अच्छी तरह सुशोभित करती है। पुरुषम अर्थात पुरुष को, या अर्थात जो, संस्कृता यानी कि परिष्कृत या संस्कार से युक्त, धार्यते अर्थात धारण की जाती है। क्षीयन्ते अखिल भूषणानि अर्थात संपूर्ण आभूषण नष्ट हो जाते हैं। सततम अर्थात सदैव, वाकभूषणम अर्थात वाणी का आभूषण, भूषणम अर्थात आभूषण। तो यहाँ पर कह रहे हैं कि मनुष्य को बाजूबंद सुशोभित नहीं करते, न ही चंद्रमा के समान चमकदार हार, न स्नान और न ही शरीर पर सुगंधित लेपन, न बालों में सजाए हुए फूल सुशोभित करते हैं। मनुष्य को एकमात्र वाणी भली प्रकार सुशोभित करती है, जो परिष्कृत होकर या संस्कार युक्त होकर धारण की जाती है। अन्य सभी आभूषण नष्ट हो जाते हैं, लेकिन वाणी का आभूषण सदैव रहने वाला आभूषण होता है। विद्या नाम नरस्य कीर्तिर्तुला भाग्यक्षये च आश्रयः, धेनुः कामदुधा रतिश्च विरहे नेत्रं तृतीयं च सा, सत्कारायतनं कुलस्य महिमा रत्नैर्विना भूषणं, तस्मादन्योपेक्ष्य सर्व विषयं विद्याधिकारं कुरु। विद्या नाम नरस्य अर्थात विद्या मनुष्य का, कीर्ति अतुला अर्थात अतुल्य कीर्ति है या अतुल्य यश है। भाग्य क्षय का अर्थ होता है भाग्य के नष्ट होने पर या भाग्य के विपरीत होने पर। च अर्थात और, आश्रय यानी कि सहारा है। धेनु अर्थात गाय, कामदुधा यानी कि कामनाओं को पूरा करने वाली, रति अर्थात प्रेम, च का अर्थ होता है और, विरहे विरह में, नेत्रम नेत्र या आंख, तृतीयम तीसरी, च का अर्थ होता है और, सा यानी कि वह, सत्कारायतनम अर्थात सम्मान प्रदान करने वाली, कुलस्य महिमा अर्थात कुल की महिमा, रत्न विना अर्थात रत्न के बिना, भूषणम यानी कि आभूषण, तस्मात् अन्य उपेक्ष्य अतः दूसरे को छोड़कर, सर्व विषयम सभी विषयों को, विद्याधिकारम विद्या पर अधिकार कुरु करो। विद्या मनुष्य की अतुल्य कीर्ति है, भाग्य के विपरीत होने पर आश्रय है अर्थात सहारा है। कामनाओं को पूरी करने वाली कामधेनु के समान है, विरह में प्रेम करती है और वही मनुष्य की तीसरी आंख होती है, सम्मान दिलाने वाली होती है, कुल की महिमा होती है और बहुमूल्य रत्नों के बिना भी एक आभूषण होती है। अतः सब तरह के विषयों को छोड़कर विद्या पर अपना अधिकार करो।
तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर इस पाठ का अध्ययन कर लिया है। इसके अभ्यास कार्य को हम करेंगे अपने अगले वीडियो में। पाठ से संबंधित कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।